हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
हेलो दोस्तों, मैं मनोज कुमार आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल StudyIQ IAS Hindi पर। और सबसे पहले आप सभी लोगों को स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Happy Independence Day all of you. मैं उम्मीद करता हूं कि आज आप लोगों ने स्वतंत्रता दिवस को बहुत अच्छे से सेलिब्रेट किया होगा और अभी भी आप कर रहे होंगे। इसी स्वतंत्रता दिवस के मौके पर एक खास गिफ्ट स्टडी आईक्यू की तरफ से और मेरा जो कमिटमेंट था उसके लिए आज हम बात कर रहे हैं प्राचीन भारत का इतिहास और बुक सीरीज के तौर पर इसको हम लोग आज से स्टार्ट करेंगे कंटिन्यू। यानी कि इस किताब की जो मार्केट में डिमांड है, बच्चों के बीच में जो डिमांड है, आप बता नहीं सकते और UPSC यहाँ से सीधे सीधे प्रश्न पूछ रही है। इसलिए लगा कि क्यों ना इस किताब को मैं आप लोगों को डिस्कस करूं प्रॉपर प्रॉपर तरीके से, topic wise to the point, जिससे कि आप लोगों का प्री 2025 या 2026 या 2027 क्वालिफाई हो सके। अब कहोगे कि तीन बार क्यों, 25, 26, 27? वो इसलिए एक दोस्तों के इतिहास कभी बदलता नहीं है। ये बात आप अच्छे से जानते हैं क्योंकि इतिहास में करंट अपडेशन नहीं होता, कोई चीज़ नहीं होती, इसलिए उसमें एक बार पढ़ लीजिए तो वो चीज़ें आपकी लगातार बनी रहती हैं। तो इसी क्रम में मैंने आप लोगों से एक कमिटमेंट और किया था कि आप लोग मेरे बिहाफ पर, मेरे भरोसे पर आप प्रतिज्ञा बैच, अर्जुन बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, P2I को हिस्ट्री ऑप्शनल का बैच ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर उसमें प्रारंभिक परीक्षा पास करते हैं 2025 की, तो डेफिनेटली स्टडी आईक्यू आपकी पूरी फीस रिफंड करेगा। और मैंने कहा था कि मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी फीस रिफंड कराई जाए और आपका रिजल्ट निकलवाया जाए। तो ये बुक सीरीज का जो कंसेप्ट है वो आपके उसी लक्ष्य के लिए है। तो सभी लोग जल्दी जल्दी क्लास को ज्वाइन करिए और इस क्लास को यानी कि इस किताब को अपने पेन पेंसिल रजिस्टर लेकर के बैठिएगा डेली। इसमें मैं बेसिक चीज़ें कुछ आपको बताने जा रहा हूं, उसको जरूर सुन लीजिएगा कि यह जो क्लास है आपकी सप्ताह में 3 दिन होगी, यानी कि इसमें ध्यान रखिएगा ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे, 3 दिन ये होगी। और बाकी जो है सोमवार यानी कि मंडे, वेडनेसडे एंड फ्राइडे, उस दिन होगी आपकी उत्तर लेखन की श्रृंखला, यानी कि answer writing series for history optional mains and GS के लिए, दोनों के लिए। तो दोनों काम हमारे एक साथ चलते रहें, ठीक है। तो चलिए इसको क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। प्राचीन भारत का इतिहास, upinder singh. सबसे पहले तो बात आती है कि इस पुस्तक की हमको जरूरत क्यों है।
बहुत सोच समझ करके देखिए, किताबें आपके प्राचीन भारत को लेकर के आपके पास कई सारी किताबें होती हैं। सबसे ज्यादा फेमस किताब है आपके लिए आर एस शर्मा की किताब है जो आप पढ़ते हैं, एनसीईआरटी है आप पढ़ते हैं, या झा श्रीमाली है उसको आप पढ़ते हैं, ठीक है, या आप रोमिला थापर की किताब पढ़ते हैं। ये सारी किताबें हैं। लेकिन एक ये किताब और भी है जो थोड़ी सी भारी है, बड़ी है, डिटेल में है। ये किताब और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसीलिए मैं बात कर रहा हूं कि इस किताब को हमने क्यों शुरू किया है या क्यों शुरू हमको करना चाहिए। ध्यान रखिएगा, सबसे पहली बात तो ध्यान रखिएगा कि UPSC संघ लोक सेवा आयोग आपके इतिहास से 10 से 12 15 क्वेश्चन कितने भी पूछ सकता है। पिछले साल 9 से 10 क्वेश्चन पूछे गए, यानी इसी साल 9 से 10 क्वेश्चन पूछे गए और पिछले साल 11-12 क्वेश्चन थे। यानी कि आप लग रहा होगा कि लगातार कम कर रहा है, ऐसा नहीं है। UPSC की अपनी एक स्ट्रेटजी होती है, हो सकता है अगले साल इसमें से 18-19 क्वेश्चन पूछ लिए जाएं इतिहास से, क्योंकि वो कुछ भी पूछ सकता है, UPSC कुछ भी कर सकता है। अभी आप सोचेंगे कि हिस्ट्री से क्वेश्चन नहीं आते, हिस्ट्री से कम आते हैं, कम आते हैं, कम आते हैं, अचानक पूछ लेगा। आज से 4-5 साल पहले कंडीशन ये थी कि प्राचीन भारत और मध्यकालीन भारत के इतिहास से केवल एक प्रश्न पूछा था, अब अब आकर के 5 से 6 क्वेश्चन पूछ लिए। अब क्या करेंगे? तो UPSC को पहचानना, UPSC की स्ट्रेटजी को क्रैक करना आसान नहीं है। इसलिए इस बात को ध्यान रखिएगा कि उसकी नीतियों पर लगातार भरोसा करना संभव नहीं है, इसलिए अपनी रणनीति बना के चलिए, ठीक है ना। तो UPSC के जो प्रश्न आ रहे हैं, पहली बात तो ध्यान रखिएगा कि प्रश्न कम या ज्यादा कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन धीरे धीरे जो प्रश्नों का जो स्तर है वो आप ध्यान रखिएगा, प्रश्न का जो स्तर है लगातार कठिन हो रहा है। कैसा हो रहा है? कठिन हो रहा है। और कठिन हो रहा है, इधर हमारा पेशेंस जवाब देने लगा है, इधर हिंदी के रिजल्ट की समस्या आने लगी है। तो आखिर करें तो करें क्या? इसी वजह से फिर रिजल्ट नहीं आते। क्वेश्चन इतने गहराई में पूछने लगा है कि आप पूछिए मत। आखिर उसके पीछे कारण क्या है, क्यों इतने ज्यादा गहराई में पूछ रहा है? देखिए, साधारण प्रश्न ऑलरेडी वो सब पूछ चुका है, ठीक है ना, और उसके अंदर थोड़े से और अच्छे स्तर के क्वेश्चन वो भी पूछ चुका है। फिर बचा क्या? फिर तो नेचुरल सी बात है, ये उन्हीं क्वेश्चंस को रिपीट करे या ऊपर नीचे करके उन्हीं को बार बार पूछे, अलग अलग तरीके से पूछे, तो फिर मेरिट जाती है बहुत हाई, बहुत हाई जाती है। नए क्वेश्चन कहां से आएंगे? और इससे भी कंडीशन ये हो गई थी कि इसी तरह के प्रश्न जो है बैंक, एसएससी, रेलवे, छोटे मोटे एग्जाम्स में अच्छे क्वेश्चन पूछे जाने लगे। तो UPSC को अपना एक स्टैंडर्ड बना के रखना है।
इसी वजह से वो अपने स्टैंडर्ड को इंप्रूव कर रहा है और कठिन क्वेश्चन पूछ रहा है। यही वजह है कि वो गहराई की चीजें पूछ रहा है, गहराई से, जो आपने कभी पढ़ी नहीं है। एक दूसरा, वो चाहता है कि उन छात्रों को चयन किया जाए जिन्होंने थोड़ी सी अच्छे तरीके से पढ़ाई की हो। हल्के फुल्के लेवल पर पढ़ने वाले, बैंक एसएससी की तैयारी करने वाले जो छात्र हैं उनको हटाया जाए, क्योंकि उनको प्री पास करा करके कभी-कभी ये हो सकता है कि, कि वो लोग मैथमेटिक्स की प्रिपरेशन करते हैं, मैथ अच्छा होता है तो सी सेट कर ले जाएंगे, ठीक है ना, जीएस थोड़ा सा मेहनत कर लेंगे तो प्री पास कर ले जाएंगे, लेकिन मेंस में वो अच्छा नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। तो ऐसी कंडीशन में स्थिति ये होती है कि जो अच्छे छात्र होते हैं, जिनके अंदर अच्छे प्रशासक के गुण होते हैं, अच्छे छात्र, वो निचले स्तर के इन छात्रों की वजह से, जिनका टारगेट, जिनका लक्ष्य UPSC नहीं होता, लेकिन UPSC में बैठ करके आपको निकाल के बाहर कर देते हैं, क्योंकि वो सीसेट क्वालिफाई कर लेते हैं और दूसरा कुछ कुछ चीजें रट रटा करके प्री क्वालिफाई कर जाएंगे। इसीलिए उसने ऐसे छात्रों को बाहर निकालने की रणनीति बना रखी है। हटाओ भाई, अच्छे छात्र ही आए। और बैंक एसएससी की तैयारी करने वाला या निम्न स्तर की तैयारी करने वाला जो छात्र होता है वो UPSC को लेकर के इतनी गहराई में नहीं जाता। तो एक कारण ये रहा। तो अच्छे छात्र उसके मुख्य परीक्षा तक आए, मुख्य परीक्षा में आए। तो आप जो सभी लोग तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के लिए किया जा रहा है कि भाई थोड़ा अच्छे से पढ़ लीजिए, क्योंकि आपका टारगेट UPSC है, ठीक है ना। एक तीसरा कारण और भी है कि गहराई से क्वेश्चन और पूछने के, वो ये है कि इसमें साधारण किताबों में सभी चीजें नहीं हैं, साधारण किताबों में सभी चीजें नहीं हैं। इसके लिए फिर आपको अच्छे स्रोत चाहिए होंगे, अच्छे स्रोत चाहिए। मेरी बात समझना। तो UPSC के लिए अच्छे स्रोत चाहिए। जो साधारण स्रोत हैं उनसे वो पूछ करके खत्म कर चुका है, वो सभी किताबें सभी के पास हैं। अब बताओ क्या करोगे। तब ऐसी स्थिति में फिर आपके upinder singh जैसी किताबें निकल करके सामने आती हैं। यही वजह है कि इन सारी चीजों की वजह से प्राचीन भारत, यानी कि प्राचीन भारत का इतिहास, प्राचीन भारत और उसकी कला संस्कृति जो है, इसके अच्छे प्रश्न जो हैं आपके दो किताबों से बनते हैं, दो अच्छी किताबों से। एक upinder singh की किताब है और एक आपने नाम सुना होगा a wonder that was India, अद्भुत भारत, ए एल वाशम की किताब।
अद्भुत भारत। इन दो किताबों को आप कर ले जाएंगे, आपका प्री का क्वेश्चन जो टफ क्वेश्चंस हैं और इजी क्वेश्चन हैं वो सब मिल जाएंगे। इजी क्वेश्चन तो है ही इसमें, टफ क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे, गहराई से सारी चीजें मिल जाएंगी। इसलिए इस किताब को उठाया गया है। बात समझ गए? तो एक तो इन सारी चीजों का सॉल्यूशन यहां पर है। दूसरा, इसमें एक चीज और सुन लीजिए, जो दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आप और समझिएगा कि upinder singh की किताब को पढ़ाने का मैंने कंसेप्ट क्यों अपनाया, कि मैंने upinder singh की किताब क्यों अपनाई। आपसे क्यों नहीं कह दिया कि आप खुद पढ़ लीजिए, क्यों नहीं कहा मैंने कि आप पढ़ लीजिए? क्योंकि upinder singh की किताब जो है वो थोड़ी सी ज्यादा मोटी है, यानी कि भारी किताब है। उसका प्रस्तुतिकरण जो है, उसका प्रस्तुतिकरण वो थोड़ा सा कठिन है, कठिन है, यानी कि उसके अंदर बहुत सारी चीजों की गहराई से रिसर्च की गई है, गहराई से रिसर्च की गई है। अच्छे से अच्छे छात्रों को भी समझ में नहीं आती है, गहराई से रिसर्च की गई है और उसके लिए समझना मुश्किल होता है, समझना इसको कठिन है। और प्रश्न यहीं से बनते हैं, प्रश्न आपके यहीं से बनते हैं। इसीलिए इसको सरल करने को लेकर के, इसकी सरलता के लिए ही कि आपका भला हो जाए और आपके लिए सारे काम भी हो जाए, इसी वजह से मैंने इस किताब को शुरू किया है। अब बताइए आपको फायदा है कि नहीं? और मैं एश्योर कर रहा हूं कम से कम 4 से 5 क्वेश्चन अगर एंशिएंट इंडिया से आते हैं तो डेफिनेट इस किताब से ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो आप सोच भी नहीं सकते कि यहां पर दे रखे हैं। यहां पर वो चीजें हैं जो आपकी साधारण किताबों में, सामान्य किताबों में जो आप पढ़ते रहते हैं वहां नहीं है। यही वजह है कि मैंने आप लोगों के लिए इस किताब को शुरू किया है। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो इसलिए ध्यान रखिएगा, यही है इंडिपेंडेंस डे का गिफ्ट आप सभी लोगों के लिए। और एक एक करके आराम से सारी चीजों को पढ़ेंगे। और इसमें ध्यान रखिएगा, अद्भुत भारत की चीजें या अन्य किताबों के इंपॉर्टेंट पॉइंट वो भी सब इसमें रहेंगे, यानी ये तो बेस रहेगा ही रहेगा, वो सारी चीजें, यानी कि एक बार पढ़ लीजिए, एक बार नोट्स बना लीजिए, फिर जिंदगी भर के लिए भूल जाइए, क्वेश्चन आते रहेंगे बार बार उसी से, कहीं कुछ और करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। No need to read from any other source.
एक बार ढंग से पढ़ लीजिए। अभी कुछ दिन के लिए हम तीन दिन तीन दिन का कंसेप्ट लेके चले हैं, कुछ दिन के बाद में फिर हम लगभग पर डे इस चीज़ को लेकर के चलेंगे, पर डे लेकर के चलेंगे। ये मैं आप लोगों को बोल रहा हूं क्योंकि अभी क्या है कि उत्तर लेखन का कंसेप्ट है, मध्यकालीन भारत तक कंप्लीट हो चुका है, अब उसमें आधुनिक भारत और करा दें वो काम खत्म हो जाएगा, इसलिए मैं उसको आपको अलग लेकर के चल रहा हूं, थोड़ा सा टाइम उसको देना पड़ेगा, ठीक है ना। चलिए फिर इसको आगे डिस्कस करते हैं। और उसके साथ ही सबसे पहले एक चीज और ध्यान रखिएगा, आज अंतिम मौका है आप लोगों के पास में इंडिपेंडेंस डे सेल के तहत 47% डिस्काउंट लेने का आपके प्रतिज्ञा बैच 2.0 में, यानी हिंदी, इंग्लिश और इंग्लिश बैच में। और इसके थ्रू आपका जो नया बैच स्टार्ट हो रहा है वो हो रहा है आपका 19 अगस्त से। तो जल्दी कीजिए, 19 अगस्त से आपका ये बैच स्टार्ट हो रहा है। तो MKLIVE कोड, मुझे पता है कि आप लोग मेरा कोड लगाते हैं, मेरा गाइडेंस चाहते हैं, तो डेफिनेटली इस कोड को लगाइए। इससे क्या है कि हम लोगों को एक मोटिवेशन मिलता है कि भाई मुझे कितने बच्चे पसंद कर रहे हैं, और यही जो आपकी जो पॉपुलैरिटी है, हमारी जो पॉपुलैरिटी है कि आप मुझे पसंद कर रहे हैं, यही हमारी कंपनी में आप लोगों को एक अच्छा मुकाम देती है कि भाई जो इंस्टीट्यूट है वो हम जैसे टीचरों को और ज़्यादा सपोर्ट करती है कि भाई बच्चों के लिए और करिए। अब बताइए, क्या आप नहीं चाहते हैं कि हमको और सपोर्ट मिले और हम जैसे टीचर्स आप लोगों के लिए कुछ अच्छा करें? आप में बहुत सारे ऐसे छात्र भी होंगे जो किसी भी स्तर पर फीस अफोर्ड नहीं कर सकते होंगे, तो उन लोगों के लिए भी तो फायदा मिलता है। अब सोचिए कि अगर आप सपोर्ट नहीं करेंगे, एडमिशन नहीं लेंगे, कोड नहीं लगाएंगे, तो फिर कंपनी की नज़र में, इंस्टीट्यूट की नज़र में, अरे इनको तो टीचर ही पसंद नहीं करते तो हम क्या करें, बच्चे ही पसंद नहीं करते तो क्या करें, पूरा हाथ जोड़ेंगे। अब बताइए, अगर कम इंस्टीट्यूट ने हमारे हाथ जोड़ लिए तो हम आपके हाथ जोड़ेंगे, भाई ठीक है भाई आप नहीं पसंद कर रहे मत करिए, यही कंसेप्ट है। तो इस सेल, इस इंडिपेंडेंस डे सेल का बेहतरीन फायदा उठाइए और मेरे गाइडेंस में सिलेक्शन लीजिए। और गाइडेंस के लिए मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आप अच्छे से जानते हैं कि मैंने यूपीपीसीएस क्वालिफाई किया था, सिलेक्शन लिया था, ज्वाइन नहीं किया, किस लिए? कि मैं आपको पढ़ाऊं, आपको गाइड करूं और प्रॉपर तरीके से आपको सिलेक्शन तक लेकर के जाऊं। 2009 में सिलेक्शन हो चुका था मेरा, सिर्फ आपको अच्छा पढ़ाने के लिए मैंने जॉब ज्वाइन नहीं किया। आईएएस का 3 बार इंटरव्यू दिया है। अब आप सोचिएगा, अगर ऐसी कंडीशन में भी आपका सपोर्ट नहीं मिलेगा तो फिर हमारा मोटिवेशन कहाँ जाएगा। चलिए अब बात करते हैं इसमें कि इस पुस्तक का हम परिचय के बारे में बात करते हैं। पहली बात तो ध्यान रखिएगा, यह किताब जो है केवल और केवल हर्षवर्धन तक नहीं है, यानी कि यह किताब आपके प्राचीन काल से लेकर के मध्यकालीन, पूर्व मध्यकाल यानी कि पाषाण काल से लेकर के यह पुस्तक है आपके कब तक, बारहवीं सदी तक, यानी कि जब तक मुस्लिम आते हैं उस समय तक किताब है, यानी कि पूरा राजपूताना, राजपूत इतिहास तक का एक किताब है। और इसमें ये प्रॉपर तरीके से दस चैप्टर हैं और दस चैप्टर में सारी चीजें दे रखी हैं। अब कहोगे सर इतिहास से तो सारी चीजें दे रखी होंगी, नहीं, ऐसा नहीं है। इसमें जो दे रखा है वो इतने विश्लेषण के साथ में, इतनी गहराई के साथ में, इतने रिसर्च के साथ में दे रखा है कि जब तक उस चीज को हम समझेंगे नहीं तब तक हम क्वेश्चन कर नहीं पाएंगे। जैसे इसमें पहला टॉपिक है, पहला चैप्टर है जिसको हम कहते हैं स्रोत, सोर्सेस, और ये सभी किताबों में है सोर्सेस के बारे में, ठीक है ना। सोर्सेज में आप देखेंगे तो क्या होता है स्रोतों में, सामान्य किताबों की बात की जाए तो स्रोत में क्या होता है कि भाई एक साहित्यिक स्रोत होते हैं और एक पुरातात्विक स्रोत होते हैं, ठीक है ना। साहित्यिक स्रोत में देसी और विदेशी होते हैं, देसी और विदेशी, ठीक है ना। देसी में आपके धार्मिक और गैर धार्मिक होते हैं, ठीक है ना। और विदेशी तो आपके जानते ही हो, यूनानी है, चीनी है, तिब्बती है, चीनी है, तिब्बती है, ठीक है ना, या आपके अन्य हैं, अरबी, अरबी यात्री हैं, उन्होंने भारत के बारे में क्या क्या कहा है वो सारी चीजें हैं, ठीक है ना। धार्मिक में देखेंगे तो आपके कौन, वैदिक धर्म यानी कि हिंदू धर्म, ब्राह्मण धर्म, और आपके चले जाइए तो आप कहा जाए तो बौद्ध धर्म और जैन धर्म, साधारण तौर पर यह दे रखा है। लेकिन इस किताब में आपके इस स्रोत की बात की जाए तो इस किताब में थोड़ा सा जो अलग है, ये सब चीजें तो है ही हैं, सबके सब देखिए सारे स्रोतों की पूरा का पूरा स्रोतों का गहन विश्लेषण है, गहनाई गहन विश्लेषण है ये, ध्यान रखना। हल्के फुल्के लेवल पर हल्की हल्की दो चार किताबें नहीं बताई गई हैं या दो चार चीजें नहीं बताई गई हैं, पूरी चर्चा की गई है, समझाया गया है कि क्या है। और इसमें दूसरी सबसे बड़ी चीज है कि इसमें जो दिया गया है वो आपका देखिएगा तेलुगु साहित्य, तमिल साहित्य, कन्नड़ साहित्य और लेखकों की रचनाएं, लेखकों की रचनाएं, प्रॉपर तरीके से ये सारा का सारा दिया हुआ अलग से, और वेदों से लेकर के हर एक चीज तक इतने अच्छे तरीके से समझाया हुआ है कि एक बार पढ़ लेंगे, ढंग से पढ़ लेंगे तो आपका कोई क्वेश्चन बाहर जाएगा नहीं। दस किताबों को पढ़ने से बढ़िया है कि एक किताब ढंग से पढ़ डालिए। दस जगह पढ़ने से बढ़िया है कि एक जगह से पढ़ लीजिए। ओके, बात समझ में आ गई नहीं आ गई? तो इसलिए मैंने कहा कि इसमें यह कंसेप्ट है। दूसरा हम बात करें तो दूसरा देखिए, एक चैप्टर दिया हुआ है पुरापाषाण काल और मध्य पाषाण काल, और एक दिया हुआ है खाद्य संग्रह से खाद्य उत्पादन की ओर नवपाषाण और ताम्रपाषाण और ताम्रपाषाण गांव का विकास। यानी कि ये दो चैप्टर केवल और केवल किसके हैं? पाषाण काल के हैं। अब सोचिए दो चैप्टर ही केवल पाषाण काल के हैं तो उसमें आपकी कितनी सारी चीजों की जानकारी दे रखी होगी, कितने अच्छे तरीके से समझाया हो गया होगा जिससे कि आपको उन सारी चीजों की समझ मिल सके, अच्छे तरीके से समझ सकें कि पुरापाषाण काल में या पाषाण काल में मनुष्य का विकास कैसे हुआ। ध्यान दीजिएगा, तो यहीं पर मैं चर्चा करता हूं। तो देखेंगे तो पाषाण काल में खाली ऐसे नहीं दे रखा कि पाषाण काल में कौन कौन से औजार थे भाई, पुरापाषाण काल क्या, मध्य पाषाण क्या, खास ये क्या है, ऐसे हल्के फुल्के स्तर पर नहीं दे रखा। वो तो हल्के फुल्के स्तर पर सामान्य किताबों में दे रखा है, लेकिन यहां पर जो दिया हुआ है, पहला मानव विकास का क्रम, मानव विकास का क्रम कि मानव का विकास कैसे कैसे हुआ। निएंडरथल मानव कौन सा था, जावा मानव कौन सा था, पीकिंग मानव कौन सा था, ऑस्ट्रेलोपिथेकस मानव कौन सा था, होमोसेपियंस कौन सा था का, और इनके एविडेंस कहां कहां से मिले, भारत में इसके अवशेष कहां से मिले हैं, भारत में इसके अवशेष कहां से मिले हैं, क्या खास बात है, वो सारी चीजें। प्लस इनका वर्गीकरण किया गया है, पाषाण काल का वर्गीकरण, ध्यान रखना, पाषाण काल का वर्गीकरण क्लासिफिकेशन किया गया है। और क्लासिफिकेशन में सोचिए जो प्रत्येक चरण है, प्रत्येक चरण के सभी पहलू इसमें दिए रखे हैं, सभी पहलू, everything, every type of dimension. और उन सभी पहलुओं में छोटी छोटी चीजें जहां से क्वेश्चन बनते हैं। जैसे हम लोग अच्छे से जानते पाषाण काल में इंसान आभूषण पहनता था, तो आभूषण किसके होते थे? हाथी दांत के। भाई धातु तो उस समय थी नहीं, हाथी दांत हुआ करते थे, हड्डियां हुआ करती थी, इनके आभूषण बनाकर कान में गले में पहन लिया करते थे, थोड़ी बहुत चीजें ये सब मिल जाया करते थे। और क्या, लकड़ी का सामान, और क्या पत्थर की कोई पत्थर के मन के वन के टाइप की कुछ चीजें बना ली तो उसने, कोई चमकीला पत्थर टाइप का मिल गया, बस इतना ही होता था। लेकिन क्या आपको पता है, अगर क्वेश्चन पूछा जाए शुतुरमुर्ग के अंडे के छिलके से आभूषण बनाए जाते थे और इसके अवशेष कहां से मिले हैं, तो तब फिर upinder singh याद आती है। ये वो चीजें हैं। या लेवालवा तकनीक क्या होती है आभूषण बनाने की, या पत्थर के औजार बनाने की लेवालवा तकनीक क्या है, या लेवालवा का संबंध निम्न में से किससे है। जब इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आप कहां जाएंगे? अब समझ में आ रहा है कि इस किताब की क्यों और किस लेवल पर आपको जरूरत है। मैं ऐसे ही नहीं बोल रहा, अगर साधारण तरीके से होता तो मैं एनसीईआरटी उठाता, लेकिन मैं उस लेवल पर आपको ले जाना चाहता हूं जहां से आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाए। मैं खाली ऐसे नहीं जाता। और ध्यान रखना, हम कोशिश करेंगे आपके प्री और साथ के साथ मेंस के कंसेप्ट को क्लियर करते हुए चलें, दोनों चीजें। और दूसरी कोशिश ये भी करूंगा कि जितना इसमें हम डिस्कस करेंगे उसमें अन्य स्रोतों की इंपॉर्टेंट चीजों को भी मैं शामिल कर लूं, ठीक है ना, ध्यान रखना। या इसी में इनके धर्म की क्या स्थिति थी, इनकी धर्म इसमें आस्था क्या थी, इनका दर्शन क्या था, क्या ये किस दर्शन को मानते थे, किस तरीके से मानते थे, क्या इनका विकास हुआ था, किस चीज में ये विश्वास करते हैं, ठीक है ना, वो सारी चीजें। यानी कि पाषाण काल के मनुष्य का धर्म, दर्शन, आस्था, विश्वास, ये सब क्या था, क्या कंसेप्ट थे, किस तरह की चीजें थी। और जब यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो फिर हम ना तो हल्के फुल्के लेवल की एनसीईआरटी समझ में आती है और ना ही फिर आपकी आर एस शर्मा जैसी किताबों से कुछ हो पाता है और बच्चा परेशान रहता है। अब कहोगे सर चार पांच क्वेश्चन आते हैं, इसके लिए इतनी परेशान होने की जरूरत क्या है? मैं आपको बताता हूं कि चार पांच क्वेश्चन के लिए परेशान होने की जरूरत क्या है, ये ध्यान रखिए। बता देता हूं, थोड़ा सुन लीजिए, शायद आपको समझ में आ जाए। 2007 एक व्यक्ति है मिस्टर एम और उसके टोटल मार्क्स आए थे 1193। ये कुल मार्क्स थे उसके 2007 में ग्यारह सौ तिरानवे विद इंटरव्यू। और उस साल की मेरिट गई थी, मेरिट 1194, सिलेक्शन नहीं हुआ था एक नंबर से, और उस साल वेटिंग लिस्ट भी निकल करके नहीं आई थी। मेरी बात समझिएगा, उस साल उसकी वेटिंग लिस्ट भी निकल करके सामने नहीं आई थी। शायद समझ में आ गया होगा कि एक नंबर की कीमत कितनी है।
और वो एम कोई और नहीं है, आपके सामने खड़ा हुआ मनोज नाम का शख्स है। मैंने पीसीएस तो छोड़ दिया, लेकिन आईएएस में सिलेक्शन होता तो मैं नहीं छोड़ता, तब मैं ज्वाइन करता, क्योंकि उसी के लिए तो मेहनत की थी मैंने, पीसीएस के लिए नहीं। पीसीएस तो मैंने सिलेक्शन लेके छोड़ना था, अपने आप को प्रूफ करना था कि सिलेक्शन मेरा भी हो सकता है, सिर्फ प्रूफ करना था। यह है विश्वास, यह है कंसेप्ट। और ये सारी चीजें सोचिए, हम लोग उस समय पढ़ते थे किस लिए कि अगर एक किताब से किसी एक सोर्स से एक क्वेश्चन भी मिल सकता है तो हम उसको तैयार करते थे कि कहीं इसी एक नंबर से एक क्वेश्चन से मेरा सिलेक्शन ना रुक जाए। हो सकता है आप में से कई सारे ऐसे लोग हों जिनका 2025 में एग्जाम देने जाएं और केवल एक क्वेश्चन से आपका प्री क्वालिफाई होने से रह जाए। हो सकता है कि वो एक क्वेश्चन मेरी 5 क्लासों में से एक तैयार हो जाता। जरूरी नहीं है कि एक ही क्लास में, हो सकता है किसी एक क्लास से ही तैयार हो जाता। तो आपको करा के दे रहा हूं भाई मैं, और क्या चाहिए, पढ़िए और करिए इसको। इसलिए बता रहा हूं मैं हर चीज के बारे में यहां पर हर टॉपिक पर प्रॉपर तरीके से डिटेल एनालिसिस दिया गया है। यानी कि इसमें ध्यान रखिए, पाषाण काल है, पाषाण काल के बाद सिंधु घाटी सभ्यता का कि पूरी का पूरा विवरण है सिंधु घाटी सभ्यता। यानी कि ये पहली किताब है जिसमें कहा गया है कि इसे हड़प्पा सभ्यता कहें, सिंधु घाटी सभ्यता कहें या सिंधु सरस्वती सभ्यता कहें, किसे कहें, जिसको बाद में जाकर के सोचिए एनसीईआरटी ने एडॉप्ट किया कि आज के बाद हम, अभी कुछ दिन पहले मैंने वीडियो लिया था, वीडियो बनाया था आप लोगों के लिए कि आज के बाद हम सिंधु घाटी सभ्यता को हम सिंधु सरस्वती सभ्यता कहेंगे। एनसीईआरटी में बदलाव कर दिया गया और इस किताब में बहुत पहले से दिया हुआ है कि क्यों हमें इसे सिंधु सरस्वती सभ्यता कहना चाहिए, क्यों कहना चाहिए। Is that clear? तो सिंधु घाटी सभ्यता, उसके बाद वैदिक काल, और वैदिक काल में ऐसी चीजें जो वेदों में दे रखी हैं, वेदों तो की वेदों की तो पूरी जानकारी है ही है, वेदों में क्या क्या है, उसमें वर्ण और वर्ण व्यवस्था के सारे कंसेप्ट समझाए हुए हैं कि कैसे, क्या वर्ण क्या होता है, वर्ण का अर्थ हमने कहाँ से लिया था, कैसे लिया था, किस तरीके से लिया था, वर्ण व्यवस्था कैसे डेवलप हुई, उसके पीछे पे कौन कौन से तर्क थे, कौन कौन से उदाहरण हैं उसके, सारी चीजें। उस समय का वैदिक काल में धर्म की स्थिति क्या थी, कौन कौन से अनुष्ठान हुआ करते थे, उनका दर्शन क्या था, क्योंकि वैदिक काल के दर्शन से ही उपनिषद का विकास हुआ और उपनिषद से ही आगे जाकर के नवीन धर्मों का उदय हुआ। बौद्ध, जैन, ये सब उपनिषदों से ही प्रेरणा पाते हैं। तो इन सब के बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे, सब है इसमें। और इसके बाद देखेंगे तो अगला है आपका, जिसे हम कहते हैं महाजनपद युग।
महाजनपद युग। और महाजनपद युग में आपके 16 महाजनपद तो हैं ही हैं, 16 महाजनपद ये तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, वो सब है ही, डिटेल में है। 16 महाजनपदों के स्टार्टिंग में ध्यान रखना, इसी में एक चीज और भी है, आपका नगरीकरण के बारे में चर्चा है, यानी कि अर्थव्यवस्था का विकास की चर्चा है। और चर्चा नहीं है सिर्फ, विस्तृत विवरण है कि कैसे किस तरीके से अर्थव्यवस्था का विकास हुआ, कैसे यहां पर आपकी श्रेणी व्यवस्था बनी, कैसे पूग व्यवस्था बनी, ठीक है ना, कैसे आहत सिक्के बने, उनको कैसे पढ़ा गया, क्या प्रतीक चिन्ह बने हुए हैं, उनके अर्थ क्या हैं, ये सारी चीजें, आहत सिक्के, श्रेणी, पूग, ठीक है ना, सार्थवाह, इन सब का पूरा विस्तृत विवरण है। इसी में आपका सोचिएगा क्या है, नवीन धर्मों का उदय है, नवीन धर्मों का उदय, बौद्ध, जैन, आजीवक और ऐसे कई सारे धर्म, उनके बारे में विस्तृत जानकारी है। तो एक एक करके सारे पॉइंट, सारी चीजों को हम लोग इसमें डिस्कस करने जा रहे हैं, कोई चीज छोड़ने नहीं जा रहे, ठीक है ना, सब कुछ है इसमें। इसी में आपका दिया हुआ विदेशी आक्रमण है, जिनका मौर्य काल से पहले आक्रमण हुआ था, विदेशी आक्रमण, ईरानी आक्रमण कह लीजिए या आपका सिकंदर का आक्रमण कह लीजिए, कैसे क्या क्या आक्रमण हुआ, कहां से आक्रमण हुआ, किस तरीके से आक्रमण हुआ, उसका हमारे यहां पर क्या प्रभाव पड़ा। तो एक बार पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, सिस्टमेटिक पढ़ डालिए और अपना कंप्लीट नोट्स बना लीजिए। मेरी क्लास में आपको कंप्लीट नोट्स बनाने की जरूरत पड़ेगी और उसको आप कर जाइएगा, आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़नी है। और ये बात अच्छे से जानते हैं कि मैं जो क्लास करता हूं, आज नहीं तो कल, वो कंप्लीट और पूरे डेडिकेशन के साथ करता हूं, क्योंकि उसका जो उद्देश्य है वो आपका भला है, आपका सिलेक्शन है, मेरा फायदा है। और मेरा फायदा क्या है, आप लोग मुझे प्यार करते हैं, भरोसा करते हैं StudyIQ IAS पर, उनके फैकल्टीज पर। तो उम्मीद करता हूं कि ये क्लास आप लोगों को समझ में आ रही होगी कि क्या है, कैसे है। तो इसको हम चैप्टर वाइज पहली क्लास हम स्टार्ट करेंगे, तैयार रहिएगा स्रोतों से, और डिटेल में स्रोत के बारे में चर्चा करेंगे, ऐसी चीजें मिलेंगी जो आपने कभी सोची नहीं होगी। तैयार रहिए, रजिस्टर नया खरीद लीजिए, पेन खरीद लीजिए, साथ लेकर के बैठिए डेली, ठीक है ना। और ये मेरा कोड है जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं बैच ज्वाइन करने के लिए, ध्यान रखना। और ये मेरा टेलीग्राम, इंस्टाग्राम है, मेल आईडी है और ये मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल है जिसके थ्रू आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं।
पढ़ाई से संबंधित किसी भी चीज को पूछ सकते हैं, टेलीग्राम या व्हाट्सएप, not for call. Okay, और ये इसका बार कोड है। ओके, तो अगली क्लास में जो हम पढ़ेंगे वो क्या होगा? पाठ्यात्मक और पुरातात्विक स्रोतों की व्याख्या, प्राचीन पाठों का अध्ययन। कैसे प्राचीन पाठ यानी कि पुराने समय में कौन-कौन से हमारे साहित्यिक स्रोत थे, पुरातात्विक स्रोत क्या है और पुरातात्विक स्रोतों का अध्ययन कैसे किया जाता है, किस प्रकार से किया जाता है, कैसे खुदाई की जाती है, कैसे उनका संरक्षण किया जाता है, ये सारी चीजें, अवलेखों का अध्ययन, सिक्कों का अध्ययन, ये सारी चीजें डिटेल में एक एक करके सारी प्राचीन पाठ यानी कि साहित्यिक स्रोत पूरा कंप्लीट इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे अगली क्लास में। तैयार रहिएगा। यही है हमारा next chapter, chapter number 1। Okay, ध्यान रखिएगा। और इसी के साथ में आप लोग और ध्यान रखिएगा, जब इस तरह की बात है, इंडिपेंडेंस डे है, तो ये सेल आपके जीएस में ही क्यों मिले। आप हिस्ट्री ऑप्शनल का बैच ज्वाइन करिए मेरे साथ, यानी कि मनोज के साथ में, और 20 अगस्त से हम लोग बहुत आसान तरीके से कहानी के तौर पर एक इतिहास की शुरुआत कर रहे हैं और इस वैकल्पिक विषय को हम लोग तैयार करेंगे आपके सिलेक्शन के लिए, आपकी अच्छी रैंक के लिए, जिसका टारगेट है मिनिमम 300 नंबर लाना, और वो आप ला सकते हैं, मैं दिलवा करके रहूंगा। तो इसमें 47% का डिस्काउंट आज आज तक के लिए मौजूद है, तो जल्दी कीजिए, इसका फायदा उठाइए, लेकिन इसको लगाना मत भूलिएगा। ओके।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.